Hello everyone, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। ले है जिनके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं, बाल असमय जो है वो झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बाल झड़ने की वजह से जो है सर एकदम गंजा गंजा लगने लगा है, उन लोगों के लिए ये रेमेडी है। मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि बाल झड़ते क्यों हैं, उसका मेन कारण क्या है। आप लोगों को पता ही होगा, बहुत सारे लोगों ने अपने अपने वीडियोस में शेयर किया है। आजकल सबसे बड़ी समस्या जो बाल झड़ने की है वो है स्ट्रेस। हर किसी को आजकल स्ट्रेस है, पॉल्यूशन आप देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है, पॉल्यूशन के कारण भी होता है। और हमारा जो खान पान है वो भी पूरी तरह से गलत हो चुका है, जिसकी वजह से भी बाल झड़ते हैं। उसके अलावा आपका बाल जो झड़ता है वो अगर आपका पेट साफ नहीं होता है, उसमें आपके पेट में गैस बनती है, एसिडिटी होती है आपको, तो जो आपकी एसिड बनती है पेट के अंदर फर्मेंटेशन की वजह से, वो आपके दिमाग तक जाती है और दिमाग में जब सर में आपके जाएगी तो वो आपके बालों को भी, बालों का एक्चुअली वो ड्राई कर देती है और ड्राई करके बाल जो है वो झड़ने चालू हो जाते हैं। तो आपको अपने पेट का भी ध्यान रखना है। इसके अलावा उन लोगों के भी बाल झड़ते हैं जिन लोगों की तासीर जो है शरीर की वो ठंडी होती है, उनके शरीर में कफ जमता है, उन लोगों को भी ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन होती है उन लोगों में। तो आज हम एक रेमेडी बनाएंगे जिस रेमेडी में ये सारे सोल्यूशन आपको मिल जाएंगे। ये रेमेडी थोड़ी लंबी होने वाली है क्योंकि ये 3 स्टेप में है। इसमें आपका न्यूट्रिशन भी ऐड है, इसमें आपका हेयर पैक है, हेयर ऑयल है, शैम्पू है इसके अंदर। ये सारी चीज़ें आज आपको मिल जाएंगी। सबसे पहले मैं आपको सिखाऊंगी हेयर पैक को कैसे बनाना है और कैसे इस्तेमाल करना है। तो चलिए हम इसकी सामग्री लिख लेते हैं। सबसे पहले सामग्री में आपको ऐड करना है आंवला 250 ग्राम, आंवला का पाउडर होगा 250 ग्राम। उसके बाद उसमें लेनी है आपको फिटकरी 200 ग्राम। फिटकरी को शुद्ध करने की ज़रूरत नहीं है, आप एज it is use कर सकते हैं। उसके बाद इसमें लेना है मेहंदी पाउडर। मेहंदी का पाउडर जो है वो अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो कि होगा 250 ग्राम। इसमें आपको लौ भस्म लेना है, अगर ये मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मिलता है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लौ भस्म आपको लेना है 10 ग्राम। आपको कलौंजी का पाउडर चाहिए, कलौंजी का पाउडर आपको लेना है 50 ग्राम। उसके बाद आपको लेना है मेथी पाउडर, मेथी पाउडर आपको लेना है 50 ग्राम। और चाय की पत्ती आपको लेना है 25 ग्राम। ये सारा आपको मिक्स करके पाउडर बना लेना है। पाउडर बना के आपको रख लेना है। उसके बाद आपको पानी उबालना है। पानी लाइक 1 कप पानी, जितना आपका सर है, आपको जितना क्वांटिटी है उस पेस्ट की आपको बनाना है, उतना आप पानी उबाल लीजिए। उसमें आपको चाय की पत्ती डालनी है, लगभग एक बड़ा स्पून जो है चाय की पत्ती उसमें डाल दीजिए। और उसमें 4 से 5 पीस जो अमरूद के पत्ते होते हैं वो डाल दीजिए। उनको डाल करके उनको अच्छी तरह से उबालिए, पकाइए। पकाने के बाद उस पानी को छान लीजिए और छानने के बाद ये जो पाउडर मैंने आपको बताया है, ये पाउडर उसमें मिला करके उसका अच्छे से एक घोल तैयार करिए। मेक श्योर वो घोल ठीक हो, इसलिए आपको पानी बहुत हिसाब से डालना है, ध्यान से डालना है, ताकि क्योंकि आपको लगाना है वो बालों में, वो गिरना नहीं चाहिए बाल से। तो उसको आपको प्रिपेयर करना है। प्रिपेयर करने के बाद ये आपको ये प्रिपरेशन रात को करनी है। तो ये आपको प्रिपेयर करने के बाद आपको एक लोहे की कढ़ाई लेनी है या लोहे का कोई भी बर्तन आपके पास अगर अवेलेबल है तो उसमें आपको ये सारी सामग्री डाल देनी है और इसको रात भर उसमें छोड़ देना है। अगले दिन सवेरे आपको इसको अपने बालों में लगाना है और 3 से 4 घंटे के लिए आपको इसको अपने बालों में छोड़ना है। उसके बाद आपको शैम्पू लगाना है। शैम्पू जो लगाना है वो भी मेरा दिया हुआ रेमेडी वाला ही शैम्पू लगाना है। आप कोई भी केमिकल का इस्तेमाल नहीं करेंगे इन 6 दिनों में जब तक आप ये रेमेडी फॉलो कर रहे हैं। तो मैं आपको शैम्पू बनाना भी सिखा देती हूँ, शैम्पू में क्या क्या डालना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ।
तो शैम्पू के लिए जो सामग्री है वो है शिकाकाई 50 ग्राम, रीठा जो लेना है वो भी आपको लेना है 50 ग्राम और आपको आंवला पाउडर लेना है 50 ग्राम। ये तीनों चीज़ों को आपको अच्छी तरह पाउडर बना के रख लेना है। रेडीमेड पाउडर अगर बाज़ार में मिलता है तो भी आप ले सकते हैं, अगर आपको रॉ फॉर्म में मिलता है ये सब तो लेकर के आइए, इनको पीस करके इनका पाउडर बना के रख लीजिए। जब भी आपको नहाना हो, नहाने से पहले आपको इसको पानी में मिक्स करके इसका घोल बनाना है और आपको एलोवेरा रखना है अपने घर में। एलोवेरा, फ्रेश एलोवेरा मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। एलोवेरा का जेल जो है वो निकाल के रख लीजिए। जब आप नहाने जाते हैं तो आपको उसमें एलोवेरा का जेल मिक्स करना है। उस जो घोल आप बनाएंगे उस घोल के अंदर आपको एलोवेरा का जेल मिक्स करना है, लगभग 1 चम्मच भर के उसमें यूज़ कर लीजिएगा। और उसको आपको मिक्स करने के बाद अच्छी तरह हाथ से उसको घोल लीजिएगा, उसमें काफ़ी अच्छे से फोम बन जाएगा। उसको आप अपने बालों में लगा करके अपने बालों को अच्छी तरह से आप धो लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, बहुत सारे लोग कहेंगे कि हमारे बाल ड्राई हैं, हमारे बाल करली हैं तो हमारे बाल और ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे। उसका भी सोल्यूशन मैं आपको देती हूँ। एलोवेरा जेल जो है उसको आप अपने हाथों में लेकर के अपने बालों में लगा सकते हैं नहाने के बाद। और आप एक और चीज़ बना सकते हैं, आप राइस का जो पानी होता है ना, राइस को इनमें 2-3 घंटे उसको राइस को भिगो दीजिए और उसका जो पानी निकलता है वो पानी को आप रात भर छोड़ दीजिए फर्मेंटेशन होने के लिए। जब वो फर्मेंट हो जाता है तो नेक्स्ट मॉर्निंग उसको उठा करके आप फ्रिज में रखिए, क्योंकि वो ख़राब हो जाएगा, उसमें बहुत ही ज़्यादा खट्टी स्मेल आनी शुरू हो जाती है अगले दिन, वो थोड़ी देर के लिए रहती है। उस पानी को भी स्प्रे करके आप अपने बालों में यूज़ कर सकते हैं। बाल का टेक्सचर जो है वो बहुत अच्छा रहता है। ट्राई कीजिएगा, ये रेमेडी मैंने ट्राई की हुई है और बहुत बढ़िया असर करता है ये। तो दोस्तों चलिए मैं आपको सिखा देती हूँ कि तेल को कैसे बनाना है। तेल की रेमेडी के लिए जो भी रेसिपी आपको चाहिए वो सारी रेसिपी आप लोग लिख लीजिए। आपको चाहिए 100 ml नारियल का तेल, 100 ml आपको चाहिए सरसों का तेल। सरसों का तेल सिर्फ वही स्टेट या वही कंट्री डालेंगे जहाँ पर ठंडा है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, सर्दी का मौसम है। गर्मी के जहाँ पर भी गर्मी है वहाँ पर आप सरसों का तेल इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ नारियल का तेल इस्तेमाल करेंगे। उसके अलावा इसमें डालना है आपको 10 ml almond oil और 10 ml आपको लेना है कलौंजी का तेल। अगर कलौंजी का तेल अवेलेबल नहीं है तो आप कलौंजी का बीज भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये सब कुछ पकेगा।
इसके अलावा हमें लेना है एलोवेरा। एलोवेरा आपको बिल्कुल साबुत लेना है, उसका जेल मत निकाल लीजिएगा उसके अंदर से, बिल्कुल साबुत चाहिए। 2 टुकड़े आपको एलोवेरा के चाहिए छिलके के साथ। उसके साथ हमें चाहिए हिबिस्कस फ्लावर। 4 हिबिस्कस फ्लावर जो हैं वो आपको इसके अंदर डालना है। अगर आपको ड्राई हिबिस्कस मिलता है तो भी आप इसमें डाल सकते हैं। और आपको डालना है एक छोटा प्याज। प्याज आपको छोटे छोटे पीसेस में काटने हैं और उसको आप चम्मच से मेजर कीजिएगा, कम से कम 3 स्पून होना चाहिए वो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको उस ऑयल में, कोकोनट ऑयल में मिक्स करना है और मिक्स करके इसको पकाना है अच्छी तरह से। 5 मिनट के लिए इसको मीडियम लो फ्लेम पर आप पकाइए। जब ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाए सारा इंग्रेडिएंट तो इसको आंच पर से उतार लीजिए और इसको छान करके आप कहीं पर स्टोर कर लीजिए। स्टोर करने के लिए मैं आपको रेकमेंड करूँगी शीशे का ही कोई कंटेनर ढूंढिए जिसके अंदर आप इसको स्टोर कर सकें। उसके बाद जब चाहें तब आप इसको लगाइए बाल में। ये जो है ऑयल, ये आपके बालों का जो झड़ना है उसको 101% कम कर देगा। बाहर का तो मैंने सब बता दिया आपको, हेयर पैक बता दिया, हेयर ऑयल बता दिया, शैम्पू बता दिया। अब आते हैं शरीर के अंदर की गंदगी को निकालने के लिए हमें क्या करना है। अब उसकी रेमेडी भी आप लिख लीजिए। उसके लिए आपको चाहिए सौंफ 50 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, काली मिर्ची 10 ग्राम, गुलाब की पंखड़ी 25 ग्राम, काला नमक 20 ग्राम। कोई भी इंग्रेडिएंट आपको मिस नहीं करना है। गुलाब की पंखड़ी आप देसी ले सकते हैं, देसी अगर नहीं मिलती है तो नॉर्मल जो भी आपको मिलती है उसको ले लीजिए। और गुलाब की पंखड़ी आपको ज़रूर डालनी है क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है। बाकी कुछ चीज़ें इसमें ऐसी हैं जिसकी तासीर गर्म है, तो हमें इसको बैलेंस करना है। इन सभी सामग्रियों को इकट्ठा करके आपको पीस लेना है। पीस करके इसका एक पाउडर बना करके आप रख लीजिए। जो गुलाब का पंखुड़ियाँ हैं उसको आपको सुखाना पड़ेगा, सुखा करके उसका पाउडर बनाना पड़ेगा। ये सारा पाउडर मिक्स करके आपने बना लिया, इसको रख लीजिए और रोज़ रात को सोने से पहले और सवेरे उठने के बाद, खाना खाने के बाद ये आपको एक चम्मच, एक टीस्पून आपको पानी के साथ लेना है रोज़। इससे आपके पेट की सफाई जो है वो बहुत अच्छी तरह से हो जाएगी और आपके शरीर में जो एसिड बन रहा है वो नहीं बनेगा। उसके बाद मैं आपको एक लड्डू बनाना सिखाती हूँ। ये न्यूट्रिशनल लड्डू है। इस लड्डू के लिए आपको क्या क्या सामग्री चाहिए वो भी मैं आपको बता देती हूँ। आपको इसमें चाहिए 50 ग्राम तिल, सफ़ेद तिल चाहिए 50 ग्राम। आपको चाहिए 25 ग्राम सौंठ, सौंठ का पाउडर चाहिए 25 ग्राम। 50 ग्राम आपको चाहिए खसखस, 50 ग्राम आपको चाहिए सौंफ, 25 ग्राम आपको हल्दी घी में भून करके आपको इसमें मिलाना है। अब ये सारे जो इंग्रेडिएंट मैंने आपको बताए हैं, ये सफ़ेद तिल हो गया, सौंठ हो गया, खसखस हो गया, सौंफ हो गया, इन सबको आप थोड़ा सा घी लेकर के उसमें उसको भून लीजिए। भुनने के बाद इन सबको आप पीस लीजिए, दरदरा पीसिएगा, बहुत बारीक मत पीसिएगा। और इनको पीसने के बाद आप अपने स्वाद के हिसाब से आपको गुड़ लेना है, जिसमें ये लड्डू फॉर्म में बन जाए, ये बंध जाए। लड्डू को गुड़ को आप मेल्ट कीजिए और मेल्ट करने के बाद ये जितनी भी इंग्रेडिएंट्स है ये सारा आप गुड़ में डाल दीजिए और छोटी छोटी आपको गोलियां बनानी है। गोलियों का साइज़ जो छोटा गुलाब जामुन होता है उतना बड़ा होना चाहिए। ये जो लड्डू है, इस लड्डू को आपको रोज़ सवेरे के टाइम जब आप खाना खाते हैं, नाश्ता ख़त्म करते हैं, उसके बाद आपको ये खाना है। इसके अलावा आपको एक चीज़ और करनी है, वो बहुत कंपलसरी है, बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, उसको आप किसी कीमत पे मिस नहीं कर सकते। आपको रोज़ाना दिन में 2 बार छोटी काली हरड़, मैं फिर से बोलती हूँ, छोटी काली हरड़ आपको चूसना है दिन में 2 बार। ये कंपलसरी है, इसको आप स्किप नहीं कर सकते। अगर आपने ये काली हरड़ रोज़ आपने चूसा तो आप मैजिक देखेंगे आपके बालों में, आपके बालों का रंग काला होने लगेगा, बालों में चमक आ जाएगी। तो ये एक मैजिकल इंग्रेडिएंट है जो मैं आपको बता रही हूँ। ये कंप्लीट रेसिपी जो है इसको आपको 6 दिन तक फॉलो करना है, बड़े डिलीजेंटली फॉलो करना है, कोई भी चीज़ आप स्किप नहीं कर सकते हैं। 6 दिन के बाद आप अपनी इच्छा के अनुसार जो आपका जो हेयर पैक है उसको आप हफ्ते में एक बार लगाइए या जब भी आपकी इच्छा हो तब लगाइए। बाकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। आपके बालों का झड़ना एक हफ्ते में काफ़ी हद तक कम हो जाएगा, लगभग 80 to 90% जो है वो कम हो जाएगा। और उसके बाद आप इसको अपने हिसाब से रूटीन में अपने शामिल कर लीजिएगा। तो I hope दोस्तों कि मेरी ये रेमेडी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। ये मेरी रेमेडी नहीं है, ये डॉक्टर पंकज जी की रेमेडी है, बट मैंने बड़ी मेहनत करी है उनसे हासिल करने के लिए, उनसे बहुत ज़्यादा उनको काफ़ी परेशान किया है मैंने इस रेमेडी के लिए। तो उन्होंने फाइनली मुझे रेमेडी दी और उन्होंने मुझे संपूर्ण रेमेडी दी है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक चीज़ बता दी कि चलो तेल दे दो उन लोगों को, कोई बात नहीं, चलो सिर्फ हेयर पैक दे दो, चलो सिर्फ शैम्पू दे दो उनको कोई ढंग का, चलो उनको खाने के लिए कुछ बता देते हैं। नहीं, उन्होंने पूरी फुल रेमेडी आपको दी है। आपको सर से लेकर के पेट तक जो भी चीज़ें उसमें होनी चाहिए बालों को झड़ने से रोकने के लिए, वो सारा कुछ आपको दिया गया है। तो I hope कि आप इस रेमेडी से बहुत ज़्यादा बेनिफिट उठाएंगे। इस रेमेडी को शेयर कीजिए, जितने भी लोगों को परेशानी है उनके साथ शेयर करिए। मैं हमेशा कहती हूँ कि कभी भी ज्ञान अपने तक सीमित मत रखिए, इसको बांटिए, इसको जितना बांटेंगे उतना बढ़ेगा ये, यही हमारा मकसद है। तो चलिए आप इसको इस्तेमाल करिए, मैं भी इसको इस्तेमाल कर रही हूँ और हम सब मिल करके इसका जो रिज़ल्ट है वो डॉक्टर पंकज जी को हम सब बताएंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही था, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आप सब लोग अपना ख्याल रखिएगा। Take care, love you all and good bye.